Welcome to Chattha Meetha. आज हम बनाएँगे sevai ka zarda, ये sukhi sevai है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो sevai ka zarda बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी sevai, जितना sevai है उस उतना ही चीनी लेंगे और ये सब ड्राई फ्रूट्स है और केसर भिगोया हुआ है। तो चलिए ये जो पैन चढ़ा दिया, इसमें एक टेबल स्पून घी डाल दिया है और sevai जो हमारी है वो भुनी हुई है, वर्मिसली भुनी हुई है, रोस्टेड है। तो हल्का सा बस रोस्ट करेंगे। तो दो इलायची डाल दिया है, उसका फ्लेवर आ जाएगा। तो एक कटोरी से हमने जो ली है sevai वो डाल देंगे और डाल के बस हल्का सा रोस्ट करेंगे। और इसी रोस्ट करते वक्त ही हम डाल देंगे इसमें मगज़। ये तरबूज का बीज है, छिला हुआ है, वो डाल दिया हमने हाफ़ कटोरी। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है sevai के zarda में, ये ज़रूर डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आसानी से मार्केट में मिल जाएगा आपको। और इसमें पाँच से छः दाना काजू डाल दिए, पाँच छः दाने वैसे ही बादाम डाल दीजिए। अभी हल्का सा रोस्ट हो गया तो इसमें पानी डाल देंगे हम। पानी जो है डेढ़ गुना, एक कटोरी sevai है तो डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया हमने है। अब इसको सिम फ्लेम पे गलाएँगे। अब इसी वक्त हमने डाल दिया है ये जो भिगोया हुआ हमारा केसर था। और अगर कलर चाहिए तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा एक पिंच कलर डाल दिया है, नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर दीजिए। अब ये जब sevai गल जाएगी, क्योंकि ये हाथ की बनी हुई sevai अच्छा से गलेगा तो एक दो मिनट लगेगा गलने में। तो चला चला के इसको गला लीजिए, ये गल जाएगा तभी इसमें डालेंगे चीनी। ऐसे कोई भी sevai ka zarda बनाएँगे तो पहले sevai को हल्का सा गला लेंगे। तो जो बारीक वाली sevai है वो बहुत जल्दी गल जाती है, तो बॉयल पानी डालते ही बस कुछ सेकंड में ही गल जाएगा। ये मोटी sevai है तो थोड़ा गलने में एक से दो मिनट लग गया। अब ये अच्छे से गल गया है तो अब इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो चीनी हमने डाल दी, एक कटोरी sevai थी तो उतना ही हमने इसमें शुगर डाल दिया है चीनी, तो एक कटोरी के करीब है। और डाल के इसे अब ढक के पकाएँगे। इसमें अब पानी वानी कुछ नहीं डालना है, अब इसको बस पकाना है। अब देखिए मेल्ट हो गया है हमारा शुगर है, तो सिम फ्लेम पे पकाएँगे। दो से तीन मिनट लग जाएगा जब तक ये पानी देखिए अब अच्छे से तो बिल्कुल एकदम सूख गया है, ये शुगर हमारा सूख गया, अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया sevai। अब zarda तैयार है। इस पर जो है आप कद्दूकश किया हुआ नारियल डाल दीजिए, जो भी ड्राई फ्रूट्स है, काजू है, बादाम है, पिस्ता है, वो डाल दीजिए। आपका sevai ka zarda ready है। देखिए कितना खिला खिला बहुत ही लजीज होता है, ये हाथ की बनी हुई sevai है। और अगर ये अच्छा लगे तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।